Hello students, study twenty four Udaipur में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक लोरेंज वक्र है, ठीक है, जो अपकिरण मापने की बिंदु रेखी विधि है। अपकिरण को मापने की दो विधियां होती हैं। एक होती हैं गणितीय विधियां, जिसके अंतर्गत माध्य विचलन, प्रमा विचलन, चतुर्थक विचलन, ये सारे गणितीय माप आते हैं। और दूसरी होती हैं बिंदु रेखी विधि, ग्राफिकल मेथड। तो आज हम लोरेंज वक्र के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो लोरेंज वक्र, इसका नाम है, एक सांख्यिक है मैक्स लोरेंज, उन्होंने इसको प्रतिपादित किया था, इसलिए इस वक्र का नाम क्या है, लोरेंज वक्र। मतलब अपकिरण को मापा जाता है। अपकिरण क्या होता है कि किसी श्रेणी में जो माध्य है, मध्यिका है, बहुलक है, उनसे उस श्रेणी में कितना विचलन है, उस विचलन का जो माप है वो अपकिरण के द्वारा किया जाता है। इसकी अलग-अलग विधियां हैं। आज हम लोरेंज वक्र के बारे में पढ़ेंगे, जो अपकिरण मापने की बिंदु विधि रेखियाँ, बिंदु रेखी विधि है। तो सर्वप्रथम हम देखते हैं कि अपकिरण मापने की लोरेंज वक्र विधि का प्रयोग कब किया जाता है, जब दो या दो से अधिक श्रेणियों के बीच में विचलन की तुलना करनी हो। दो या दो से अधिक श्रेणियों के मध्य विचलन की जब तुलना करनी होती है तो किस श्रेणी में विचलन ज़्यादा है, किस श्रेणी में विचलन कम है, अपकिरण किस में ज़्यादा है, किस में कम है, उसका जो माप है वो किसके द्वारा किया जाता है, लोरेंज वक्रों के आधार पर किया जाता है। लोरेंज वक्र जो होता है एक संचयी प्रतिशत वक्र है। अब संचयी प्रतिशत कैसे हैं, आगे हम एक एग्जाम्पल लेंगे, उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। संचयी प्रतिशत वक्र होता है। और फिर इसके निर्वचन की हम बात करते हैं तो जो लोरेंज वक्र है उसका जो रिजल्ट आता है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो लोरेंज वक्र को बनाने के लिए हम एक समान वितरण रेखा लेते हैं। अब उस समान वितरण रेखा से जो जिस भी ग्रुप का लोरेंज वक्र पास में होगा उसका मतलब उसमें विचलन की जो मात्रा होती है वो कम होती है, मतलब असमानता जो होती है वो कम होगी। और जो वक्र, जो लोरेंज वक्र इस समान वितरण रेखा से जितना दूर होगा, जितना ही दूर होगा उसमें असमानताएं, विषमता, विषमता नहीं कह सकते हैं, असमानता हम कह सकते हैं, विचलन की जो मात्रा है वो अधिक होगी, ठीक है। समान वितरण रेखा के पास में जो वक्र होता है उसमें असमानता कम होगी, उसमें अपकिरण की मात्रा कम होगी अगर पास में है तो। और जो वक्र जितना दूर होता है उसमें असमानता, अपकिरण की मात्रा उतनी ही अधिक होगी। समान वितरण रेखा के पास में, इसका मतलब अगर कोई वक्र पास में, इसका मतलब उसमें विचलन है, अपकिरण है, ठीक है। लेकिन दो की अगर हम तुलना कर रहे हैं, अगर जो पास में है उसमें अपकिरण कम होगा, जो दूर हैं उसमें अपकिरण असमानता की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। मतलब समान वितरण रेखा से अगर दूर हैं इसका मतलब उसमें असमानता पाई जाती है, अपकिरण की मात्रा होती है। अगर समान वितरण रेखा के ऊपर ही अगर लोरेंज वक्र बन जाता है तो ऐसी स्थिति में उसमें असमानता विचलन नहीं होता है।
अब देखिए कि हम उदाहरण लेते हैं कि हमारे पास में कुछ समंक दे रखे हैं, इन समंकों से हमको लोरेंज वक्र की रचना करनी है। हमको दे रखा है सबसे पहले आय दे रखी है रुपए में एक हज़ार, बारह सौ, चौदह सौ, सोलह सौ, दो हज़ार, अट्ठाईस सौ। दो ग्रुप हैं, अ ग्रुप है और ब ग्रुप है। अ ग्रुप में व्यक्तियों की संख्या हमारे पास में है सिक्सटी, एट्टी, वन ट्वेंटी, ठीक है, और बी ग्रुप के हमको वन फिफ्टी, हंड्रेड, नाइन्टी ये दे रखी हैं। तो लोरेंज वक्र के लिए हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इनका संचयी प्रतिशत निकालना पड़ेगा। संचय प्रतिशत कैसे निकालते हैं, सभी का निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब कैसे निकालते हैं वो हम देखते हैं सबसे पहले। तो आय दे रखी है तो हमको क्या करना पड़ेगा, संचयी आय निकालनी। जैसा हम मीडियन मीडियन पढ़ते हैं, मीडियन में हम सी एफ निकालते हैं, कम्युनिटी फ्रीक्वेंसी संचयी बारंबारता, ठीक उसी तरीके से हम इनका संचय योग कर लेंगे, फिर उसके बाद में उनका प्रतिशत निकालेंगे। देखिए सबसे पहले एक हज़ार आए हैं तो एक हज़ार का एक हज़ार ही आ जाएगा। फिर आय कितनी है बारह सौ, तो एक हज़ार में हम बारह सौ और जोड़ देंगे बाईस सौ हो जाएगा। फिर बाईस सौ में ये जो आय है हमारी चौदह सौ और जोड़ देंगे, ये हो जाएगा छत्तीस सौ। इसमें सोलह सौ जोड़ देंगे पाँच हज़ार दो सौ, फिर दो हज़ार और जोड़ दिया सात हज़ार दो सौ, फिर ये अट्ठाईस सौ और जोड़ देंगे तो दस हज़ार, ये हमारी संचय आय गए हैं। अब हम निकालेंगे संचयी आय का प्रतिशत। अब प्रतिशत कैसे ज्ञात करेंगे कि हमारी जो संचयी आय है, ठीक है, कुल जो अधिकतम आय थी सबसे अंत में कितनी आई थी, दस हज़ार। तो इस दस हज़ार का ये अलग अलग कितना प्रतिशत है वो हम ज्ञात करेंगे। तो दस हज़ार में से सबसे पहले हमारे पास में कितना है, देखो सबसे पहले हमारी जो संचय आय वो कितनी है, एक हज़ार। तो इस एक हज़ार का हम दस हज़ार में से प्रतिशत निकालेंगे। तो प्रतिशत कैसे निकालोगे, एक हज़ार का निकालना हमको, तो एक हज़ार अपॉन किस में से निकालना है, कुल में से दस हज़ार में से इंटू सौ कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये दस प्रतिशत। फिर बाईस सौ का निकालना है तो बाईस सौ अपॉन दस हज़ार इंटू सौ करोगे तो कितना आ जाएगा बाईस प्रतिशत। फिर छत्तीस सौ का निकालना है तो छत्तीस प्रतिशत, बावन सौ का निकालना है बावन प्रतिशत, सात हज़ार दो सौ निकालना है बहत्तर परसेंट, और दस हज़ार का दस हज़ार कितना होता है हंड्रेड परसेंट। तो इस तरीके से हम संचय प्रतिशत ज्ञात कर लेंगे। फिर दूसरा जो ये व्यक्तियों की संख्या हमको दे रखी थी ग्रुप अ में, उसमें भी हम संचय संख्या निकालेंगे और फिर संचय प्रतिशत। तो सबसे पहले सिक्सटी साठ ऐसा कैसा आ गया, साठ में अस्सी जोड़ दिया एक सौ चालीस, प्लस एक सौ बीस किया तो दो सौ साठ, प्लस नब्बे किया तीन सौ पचास, फिर प्लस सौ किया तो चार सौ पचास, और फिर प्लस पचास किया तो पाँच सौ आ गया। अब इस पाँच सौ में से साठ, तो इसका प्रतिशत कितना होगा, साठ अपॉन पाँच सौ इंटू सौ, तो कितना आ गया बारह। तो ये हो गया हमारा सबसे पहले बारह प्रतिशत। फिर हम निकालेंगे एक सौ चालीस अपॉन पाँच सौ इंटू सौ, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी एट परसेंट। फिर two sixty upon five hundred into hundred करोगे तो फिफ्टी टू परसेंट। फिर three fifty upon five hundred into hundred करेंगे तो सेवेंटी परसेंट। इस तरीके से हम सारे संचय प्रतिशत ज्ञात कर लेंगे।
ऐसा कैसा हम ग्रुप बी के लिए भी करेंगे, ग्रुप ब के लिए। ग्रुप ब में सबसे पहले संचयी संख्या ज्ञात कर लेंगे, जैसे हमने ग्रुप अ में ज्ञात की थी, आय में ज्ञात की थी, उसी तरीके से, और फिर प्रतिशत निकाल लेंगे। इसमें कुल संख्या कितनी आई, 500, तो 500 में से 150 कितना प्रतिशत है, 250, इसका सबका हमने प्रतिशत निकाल लिया सेम उसी तरीके से, ठीक है। अब इनको हम ग्राफ से बताएंगे। अब ग्राफ में हमने किया तो सबसे पहले हमने ओ एक्स अक्ष हमारा है, इधर हमने व्यक्तियों की संख्या ले ली है ग्रुप अ और ग्रुप ब दोनों के लिए, और फिर दूसरी तरफ हमने आय का प्रतिशत ले लिया है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, समान वितरण रेखा बनाएंगे। अब समान वितरण रेखा क्या होगी, ये जो जीरो आया है हमारा इधर, इस जीरो को इस अधिकतम 100 से हम मिला देते हैं, तो ये जो रेखा वो हमारी क्या है, समान वितरण रेखा। अब हम ग्रुप अ और ग्रुप ब के लिए लोरेंज वक्र बनाएंगे। तो सबसे पहले देखिए अ ग्रुप का हमको बनाना है, तो अ ग्रुप में हमारे पास में जो समंक थे वो क्या क्या थे वो हम देख लेते हैं कि देखिए आय का प्रतिशत कितना है, 10%। उस समय संचयी संख्याओं का जो प्रतिशत है अ के लिए वो कितना था, 12। तो हम सबसे पहले 10% आय को 12% व्यक्तियों की संख्या के साथ में, तो देखिए आय का हमारा हो गया है ये 10%, ये रहा 10, और इधर कितना था 12%, तो इधर 10 और इधर 12 का हम यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे। फिर दूसरा हम देखते हैं, दूसरा हमारे पास में क्या था, ये था 22, ठीक है। आय का जो प्रतिशत है वो कितना है 22, और ये कितना है 28। तो आय में हम 22, तो आय का 22% कहाँ होगा, इसके आसपास होगा कहीं, ठीक है। आय का जो 22% होगा वो इधर होगा, और जो इधर आया था हमारे पास में 28 आया था, 28 यहाँ पे कहीं होगा, ये हमने पॉइंट लगा दिया। इस तरीके से हम सारे पॉइंट बता देंगे। फिर उसके बाद में आय का जो प्रतिशत था वो कितना था, नेक्स्ट तीसरे नंबर पे आय का प्रतिशत कितना था, 36, ठीक है, ये देखिए 36 था, और उसके सामने संचय प्रतिशत कितना है 52। तो 36 को हमको आय में देखना है और संचय प्रतिशत में हम 52 देख के पॉइंट लगा देंगे। फिर आय में 52 और 70 पॉइंट लगा देंगे वापस, ठीक है। यहाँ देखिए 52 ये रहा इधर और 70 इधर है, ये 72 जो भी था, ठीक है, तो यहाँ पॉइंट लगा दिया हमने। तो इस तरीके से हमने सारे पॉइंट लगा दिए। फिर इन सब पॉइंट को मिला देते हैं तो हमारे पास में लोरेंज वक्र बन गया है। किसका बना ये, ए ग्रुप का बन गया है, ठीक है। ये जो बना है वो हमारा ए ग्रुप का बना है। सेम ऐसा कैसा हम बी ग्रुप के जो संचय आय था, संचय आय का प्रतिशत और व्यक्तियों की संचय संख्या का प्रतिशत है, उसको भी हम रिप्रेजेंट कर देंगे इस ग्राफ में। तो बी का जो हमारा बनेगा, ब का, वो इस तरीके से बनेगा। अब हम देखते हैं कि जो दो वक्र हैं, ये हमारा ब का बना और ये था हमारा अ का, और ये हमारी है समान वितरण रेखा। तो समान वितरण रेखा में लोरेंज वक्र अ ग्रुप का जो है पास में है। इसका मतलब क्या हो गया कि जो अ ग्रुप है उस ग्रुप में ब ग्रुप की तुलना में अपकिरण की मात्रा कम है, या हम कह सकते हैं कि जो ब ग्रुप है उसमें अपकिरण की मात्रा, विचलन की मात्रा अ की तुलना में अधिक है। क्यों? क्योंकि जो वक्र समान वितरण रेखा से जितना दूर होता है उसमें अपकिरण की मात्रा उतनी ही अधिक होती है। दोनों ही वक्र दूर हैं इसलिए दोनों में ही अपकिरण की मात्रा है, लेकिन तुलनात्मक रूप से अ की तुलना में ब ज़्यादा दूर है इसलिए ब में अपकिरण की मात्रा अधिक है, विचलन की मात्रा अधिक है। ठीक है, तो ये हमारा लोरेंज वक्र था।